I hope so सबको ये बात क्लियर हो गई थी, what is elasticity of demand. पांच कोएफिशिएंट्स भी सबने पढ़ लिए थे। चलिए नेक्स्ट अपनी कॉपी में आप नोट डाउन करेंगे the heading titled as measurement of elasticity of demand. I repeat children, measurement of elasticity of demand. Your CBSE syllabus prescribes only one method, but in reality there are four methods to calculate. So we'll be listing down all, जिसमें से तीन आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ सकते हैं और ये तीन आपको सीयूईटी में भी पूछे जाएंगे, बट आपका सीबीएसई का सिलेबस सिर्फ आपसे ये पहला मेथड पूछेगा, that is percentage method. Written children, percentage method, total outlay method and geometric method. और तीन तरह की Elasticity होती है, ये भी सबको क्लियर है चिल्ड्रन। तीन तरह की Elasticity होती है, ये भी सबको क्लियर है। तो ब्रैकेट में एक इंफॉर्मेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट और लिख लीजिए, applicable for price elasticity, income elasticity and cross elasticity. Meaning to say, ये जो आपके मेथड्स हैं तीन, that is percentage method, total outlay method and geometric method. इसमें से सिर्फ परसेंटेज मेथड ऐसा है जिसपे आप प्राइस Elasticity का भी कैलकुलेशन करते हैं, इनकम Elasticity का भी करते हैं, एज वेल एज क्रॉस का भी। Whereas when we talk about children total outlay method, तो हम इस मेथड में सिर्फ और सिर्फ प्राइस Elasticity की बात करेंगे, and here also we'll talk about price elasticity. The logical approach is well understood by all. तो total outlay method is not suitable for income elasticity और cross. Even geometric method is not suitable for income elasticity और क्रॉस. सिर्फ प्राइस Elasticity इकलौता ऐसा मेथड है जो हर तरह की Elasticity में काम आएगा। तो मैं ब्लू कलर से मार्क कर देता हूं what is your only CBSE course content. सिर्फ इतना है चिल्ड्रन बस, बट आपको हम सब पढ़ाएंगे क्योंकि आप एक पढ़ लेंगे तो बाकी पढ़ना बहुत आसान है। लिख दिया सबने? After putting this, just write illustrative example to understand this.
Price 10, quantity 100, price 12, quantity 70. चलिए be quick with this example. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे परसेंटेज मेथड। तो परसेंटेज मेथड का सब लोग फॉर्मूला जरूर लिख लें। Write the formula. Elasticity, which is quoted as EP, equals to percentage change in quantity demanded divided by children percentage change in 99% बच्चे गलती करते हैं और लिख देते हैं price, whereas the correct content is to put its price. क्योंकि अगर किसी दूसरे प्रोडक्ट की प्राइस की वजह से, कॉफी की प्राइस की वजह से टी की डिमांड बढ़ जाए, पेट्रोल की प्राइस की वजह से व्हीकल की डिमांड बढ़ जाए, तो it is not price elasticity, it is what children? Cross elasticity. Got it clear? तो इट्स प्राइस अगर आप नहीं लिखेंगे तो it could be interpreted कि अगर प्राइस में चेंज आया पेट्रोल की तो उससे कार की डिमांड कम भी हो सकती है और बढ़ भी हो सकती है। तो प्राइस के दो मतलब हो जाएँगे कि उसी कमोडिटी की प्राइस की बात कर रहे हैं तो प्राइस Elasticity, और दूसरी कमोडिटी के प्राइस की बात करने से दूसरे की क्वांटिटी में चेंज आ जाए तो इट इज क्रॉस Elasticity. तो इफ आई से कि पेट्रोल का प्राइस 10% बढ़ गया, उसके कितने कस्टमर भागेंगे उसके, तो प्राइस Elasticity है। पेट्रोल का प्राइस 10% बढ़ा तो कार के कितने कस्टमर भागेंगे, दैट इज क्रॉस Elasticity. तो अगर आप सिर्फ प्राइस लिखेंगे तो किसका प्राइस, पेट्रोल की प्राइस की वजह से उसकी Elasticity या पेट्रोल की प्राइस की वजह से कार की Elasticity, तो दैट क्रिएट्स कंफ्यूजन। तो हमेशा आपको क्या लिखना है यहाँ पे, इट्स। और अगर क्रॉस पढ़ेंगे तो यहाँ पे फॉर्मूला होगा percentage change in quantity demanded of car upon percentage change in the price of petrol. Percentage change in the quantity demanded of Pepsi upon percentage change in the price of Coke, तो बनेगा क्रॉस Elasticity. क्वांटिटी डिमांडेड किसी और की और प्राइस किसी और का, किसी और का मतलब या तो वो सब्स्टिट्यूट गुड्स होंगे और या तो वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स होंगे। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर। और इट्स प्राइस का मतलब है that we are talking about what, कि मोबाइल फोन सैमसंग का अगर दाम 20% बढ़ गया तो उसकी डिमांड में क्या फर्क आएगा, तो सैमसंग के मोबाइल की डिमांड में क्या फर्क आएगा जब उसकी प्राइस में फर्क आएगा। तो इट्स लिखना बहुत जरूरी है, अगर आप इट्स नहीं लिखेंगे तो पूरा जीरो हो जाएगा कॉन्सेप्ट।
समझ में आ गई बात? और इनकम Elasticity में यहीं पे चेंज इन प्राइस की जगह चेंज इन कंज्यूमर्स इनकम चलाएगा। तो परसेंटेज मेथड तीनों जगह काम करेगा, प्राइस में भी, इनकम में भी और क्रॉस में भी। हम अभी किसकी पढ़ाई कर रहे हैं? प्राइस की। फिर वैसे एग्जांपल्स पढ़ेंगे इनकम के और वैसे ही क्रॉस। बट जब टोटल आउटले मेथड पढ़ेंगे तो सिर्फ I will be able to tell you price elasticity, nothing else. और जब ज्योमेट्रिक पढ़ेंगे तब भी मैं आपको प्राइस बता पाऊंगा, ये नहीं बता पाऊंगा। क्यों? जब पढ़ेंगे तो I let you know कि हम क्यों नहीं सीख पाते उसको इन मेथड्स में। फाइन, चलें आगे। चलिए, EP is price elasticity. Okay, चलिए लेबलिंग करिए चलन। ये जो टेन रुपी है, call this as P one and twelve rupee को बोलिए P two. Hundred will be labelled as Q one and seventy would be labelled as what? Q two. Ready to understand? दो तरह से कैलकुलेशन हम आपको दिखाएंगे एंड I want कि आप दोनों तरह से कैलकुलेशन लिखेंगे। चलिए, type one and type two. Is this visible? Type one, type two to everybody? Ready to understand? Ready to understand? इतना कॉपी करिए, जस्ट बीइंग बैक। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा लगभग फोर मार्क्स का and they will be asking you explain the calculation of elasticity of demand using percentage method. Question ऐसे ही बोल सकता है, how elasticity can be calculated using percentage method. ये भी बोल सकते हैं with the help of percentage method calculate price elasticity. तो टाइप वन टाइप टू में जो भी आपको कंफर्टेबल अप्रोच लगती है आप उसको फॉलो कर सकते हैं। दोनों एक ही है, सिर्फ लिखने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। Ready to understand? चलो, तो सबसे पहले फॉर्मूला लिख दिया सबने। चलिए let's understand कि ये फॉर्मूला अप्लाई कैसे होगा। बहुत ही सिंपल है, एकदम मैथ्स का जो परसेंटेज का कॉन्सेप्ट है वही आपको अप्लाई करना पड़ेगा। ध्यान से सुनिएगा। न्यूमरेटर में क्या लिखा है children? Percentage change in quantity और प्राइस? क्वांटिटी। ओरिजिनल क्वांटिटी थी हंड्रेड और चेंज होके कितनी हो गई? Seventy. How you will do it? ध्यान से सुनिएगा। It is Q one minus Q two upon Q one into hundred. Percentage शायद ऐसे ही निकालते थे हम लोग। हंड्रेड और सेवेंटी का डिफरेंस क्या होगा? थर्टी। थर्टी हंड्रेड का कितना परसेंट होता है? Thirty percent. तो ऐसे ही निकलेगा ना। Q one is hundred, Q two is seventy, तो हंड्रेड माइनस सेवेंटी कितना आ जाएगा? Thirty. Whole divided by hundred into hundred, thirty percent हो गया। सिमिलरली हम काम करेंगे प्राइस के लिए। It is P one minus P two upon P one whole multiplied by hundred. तो अब मैथ सबको आती है, I hope so. तो चलो नहीं, hundred hundred will get cancelled, correct? EP equals to Q one की वैल्यू क्या है children? Hundred. What is the value of Q one? Hundred minus seventy upon hundred whole divided by what?
Whole divided by what? 10 minus 12 upon 10. समझ में आ गया? समझ में आ गया? There after आपको जो डिफरेंस अब मिलेगा 100 और 70 का, वो कितना मिलेगा? 30 upon 100 whole divided by minus two upon ten. अब सर ये माइनस टू को हटाने का कोई तरीका? कोई तरीका नहीं है। अगर आप माइनस टू को प्राइस में से हटाएँगे चिल्ड्रन तो क्वांटिटी में माइनस थर्टी आ जाएगा। एक जगह तो माइनस आएगा ही आएगा, एक जगह माइनस आएगा ही आएगा, क्योंकि इनवर्स रिलेशनशिप है। चले आगे। So ultimately children it works like this, thirty upon hundred divided by minus two upon ten. Dividing by a fraction और multiplying by its reciprocal means one and the same thing in mathematics. तो अल्टीमेटली चिल्ड्रन ये 10 और 100 कट गया, टू वन जा टू फिफ्टीन जा थर्टी, फिफ्टीन अपॉन टेन कितना आएगा? 1.5। दिमाग की बत्ती जलाइए, प्रैक्टिकली माइनस वन पॉइंट फाइव। आप माइनस साइन को अगर इग्नोर भी कर देते हैं लिखते टाइम तो कोई मार्क्स नहीं कटते आपके, because it is a pre known fact कि डिमांड और प्राइस का रिश्ता हमेशा उल्टा ही चलता है, इनवर्स ही रहता है। तो माइनस नहीं भी लिखेंगे तो स्टैंडर्ड सेम माना जाएगा। सो 1.5 अगर आंसर आ रहा है तो ये 1 है कि 1 से कम है कि 1 से ज्यादा है? 1 से ज्यादा है। तो इसका मतलब ये है कि प्राइस में जितना चेंज आएगा क्वांटिटी में उससे कहीं ज्यादा चेंज। और आपको यहाँ नजर भी आ रहा है प्राइस में चेंज 20% का था लगभग, और क्वांटिटी में कितना हो गया? 30%। So this example could be codified as inelastic और इलास्टिक चिल्ड्रन, इलास्टिक डिमांड। समझ में आ गया? तो आपको इस तरह से टाइप 1 में पूरा इलस्ट्रेटिव एग्जाम्पल दिखाना पड़ेगा। एक तरीका मैं इसका आपको और भी बता देता हूं, आप वो भी फॉलो कर सकते हैं, बट पहले इस तरीकों को लॉजिकली पूरी तरह से जरा कंप्लीट कर लें। एक चीज यहाँ पे बच गई है, ध्यान से सुनिएगा क्या बच गया है, ध्यान से सुनिएगा। हम इसको फॉर्मूले में कन्वर्ट कर रहे हैं। चिल्ड्रन 30 क्या था? Change in quantity if I am not wrong, yes और नो? और 100 क्या था बच्चों? चेंज इन प्राइस 100 था, ये ओरिजिनल क्वांटिटी थी। What was minus two children? Minus two क्या था? चेंज इन प्राइस, करेक्ट। और 10 क्या था चिल्ड्रन? Original price. अगर इस फॉर्मूले को मैं ऐसे लिख दूं, delta Q upon delta P into P one upon Q one, कोई फर्क पड़ेगा? लेफ्ट राइट हो गया, राइट लेफ्ट हो गया। तो सर हम ये लिखें कि ये लिखें, कोई भी लिख सकते हैं, बात वही पड़ेगी। ये फॉर्मूला इजी टू अंडरस्टैंड है। Change in quantity upon change in price, into original price upon original quantity. तो Elasticity का ये वन लाइनर फॉर्मूला होता है, delta Q upon delta P into P by Q, P one by Q one. वो तो डिपेंड करता है कि आपने इन दोनों को क्या लिखा है। मैंने पी वन क्यू वन लिखा था तो मैं पी वन क्यू वन लिख रहा हूँ। If I would have written this as P and this as P one, this as Q and this as Q one, तो पी वन और क्यू वन की जगह क्या होता? पी और क्यू जैसे लेटर्स आ जाते हैं। सो पीपल अंडरस्टूड कैसे लिखना है? कोई क्वेरी? हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
Direct percentage in percentage in quantity और परसेंटेज इन प्राइस में नहीं जैसे परसेंटेज निकाल रहे हैं ऊपर
तो क्या लेक्चर खत्म हो चुका है क्या? ये तो टाइप वन था ना, तो अभी टाइप टू में वही काम करेंगे ना आप लोग।
तो ऊपर से thirty thirty one minus twenty
हाँ तो टाइप दिखाना पड़ेगा ना लिख के, ओरल एग्जाम नहीं चल रहा है, वाइवा नहीं होगा, रिटर्न होगा एग्जाम में। तो ये टाइप टू में करेंगे ना ये काम हम लोग। और कोई क्वेरी है तो प्लीज पूछिए। खाना खत्म हुआ नहीं और चावल मिलेंगे कि नहीं? पूरी प्लेट भरी है चावल से, बट इतने अव्वल दर्जे के हबशी हैं लोग यहाँ पे हिंदुस्तान में। और चावल ले आओ, चावल ले आओ, इतना तो खाओ पहले कम से कम। टाइप टू में मिलेगी प्रजाति, बिल्कुल भी परेशान मत होइए।
कर देंगे
नहीं तो काट दे तो टाइप टू खत्म हो जाने दीजिए ना। चलिए समझ में आ गई सबको बात? The formula for Elasticity is well understood. Type two में चिल्ड्रन सो कॉल्ड इतना कॉम्पोजिशन आप as it is again copify कर लीजिए। इतना कॉम्पोजिशन एकदम सेम है। इसके बाद से मैं लिखना स्टार्ट करता हूं, तो ये कटेगा नहीं बस, ठीक है, काटिएगा मत हंड्रेड को, ये ओपन रखिएगा, डोंट कैंसिल हंड्रेड। तो क्या लिखा था हमने भाई, क्या लिखा था children? Q one minus Q two upon Q one, P one minus P two upon P one, ये लिखा था चिल्ड्रन, ये लिखा था ना। तो अल्टीमेटली आपका Q one was hundred, this was seventy upon hundred, whole multiplied by hundred, whole divide करेंगे इसको, it's ten minus twelve upon ten into hundred. Further, this could be codified as thirty upon hundred into hundred minus two. I said कि आप इग्नोर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो this would become children thirty percent and this would become twenty percent. Answer क्या आएगा अगेन आपका? One point five. It is children more than one और less than one? More than one. Said to be elastic और इनइलास्टिक। तो दोनों में फर्क क्या है? यहाँ पे आपने पूरे परसेंटेज को यूज किया, डायरेक्ट फॉर्मूला आप बोल सकते हैं, और यहाँ पे आपने कैंसिलेशन अप्रोच अप्लाई कर दी तो कट पिट के ये आंसर आएगा। बट मेजोरिटी केसेस में जब आप कल को न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, आपको एग्जाम में न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो ये डेटा आपको दे देंगे और बोलेंगे Elasticity कैलकुलेट करो, तो no need to do this nuisance और ये पूरा करने की जरूरत नहीं है। वो तो जब आप आंसर समझाएंगे तब ये लिख सकते हैं क्या प्रोसीजर फॉर कैलकुलेशन है। आपको सिर्फ ये फॉर्मूला अप्लाई करना होगा जब आप दो नंबर का आसान सा न्यूमेरिकल करेंगे।
क्लियर? एक चीज और याद रखनी है, here while calculating the answer मैंने माइनस साइन को इग्नोर किया है, बट आप, आप न्यूमेरिकल करेंगे, मान लीजिए आपको क्वेश्चन में Elasticity दे दी जाए, change in quantity, original price, change in price दे दिया जाए, और क्वेश्चन कह रहा है कि ओरिजिनल क्वांटिटी कैलकुलेट करिए, हो जाएगा? मैथ्स लगा के हो जाएगा। वहाँ पे Elasticity आपको दी है क्वेश्चन में, क्वेश्चन बोलेगा Elasticity is 1.5, but लिखते टाइम वहाँ पे आपको माइनस वन पॉइंट फाइव लिखना पड़ेगा, नहीं तो आपका आंसर गड़बड़ हो जाएगा। तो when these four parameters are known and you are suppose to calculate Elasticity, आप आंसर लिखते टाइम उसको इग्नोर कर सकते हैं। बट जब क्वेश्चन Elasticity दी हो ऑलरेडी, तब आपको Elasticity में माइनस साइन लगाना पड़ेगा, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। गॉट it? तो कोई अगर आपसे पूछे भाई टेम्परेचर इंडिया में क्या है, और वो फॉरेनर है, और आप बोले 47 डिग्री, अब वो पूछेगा प्लस में है कि माइनस में है? प्लस में है कि माइनस में? तो माइनस में होगा तो मतलब कोल्ड है, प्लस में होगा तो मतलब हॉट है। तो सिर्फ 47 डिग्री बोलने से समझ में पूरी बात नहीं आएगी। तो as a student when you are going to calculate Elasticity, ignore minus sign. But when minus, sorry, Elasticity is already given to you with other parameters in the question, तब आपको आंसर निकालते टाइम माइनस साइन लगाना अनिवार्य है, नहीं तो आपका आंसर गड़बड़ हो जाएगा। लॉजिक अंडरस्टूड और नॉट? अभी भी नहीं समझे? समझ में आ गया ना? फिर से सुन लीजिए, चारों बातें पता है, तो ये चारों चीजें आ गई, आपका आंसर क्या निकलेगा? Elasticity. इग्नोर कर दीजिए माइनस साइन, कोई नंबर नहीं कटता। बट क्वेश्चन में Elasticity दे दिया, चेंज इन क्वांटिटी दे दिया, original price is given, change in price is given, आपको क्या निकालना है? ओरिजिनल क्वांटिटी। तब आपको माइनस साइन लिखना पड़ेगा, नहीं तो आंसर आपका गलत हो जाएगा।
मतलब Elasticity हमेशा नेगेटिव ही है।
Elasticity ऑफ डिमांड हमेशा नेगेटिव में आएगी, सप्लाई नहीं आती, क्योंकि सप्लाई का प्राइस के साथ पैरेलल रिलेशनशिप होता है और डिमांड का हमेशा प्राइस के साथ उल्टा रिलेशनशिप होता है, इसलिए प्राइस Elasticity हमेशा नेगेटिव में ही आएगा। समझ में आई बात की नहीं? चिल्ड्रन समझ में आ गई बात? चलिए कंप्लीट दिस फास्ट। लिया बच्चों सबने चलन कर लिया? चलिए तो अब हम क्या समझेंगे? Various degrees of price Elasticity तो हम पढ़ ही चुके हैं, कैलकुलेशन भी सबको आता है। अब इसी परसेंटेज मेथड को बार बार अप्लाई करेंगे पाँच बार। कितनी बार? पाँच बार। और साथ में इसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन सीखेंगे, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, explain perfectly elastic demand with the help of an illustrative example, explain unitary elastic demand with the help of an illustrative example, explain more elastic demand, less elastic demand, inelastic demand, perfectly inelastic demand, unitary elastic demand with the help of an illustrative example. तो आपको प्राइस और क्वांटिटी का शेड्यूल बनाना पड़ेगा पहले, फिर आपको पूरा परसेंटेज मेथड से डेरिवेशन दिखाना पड़ेगा, उसके बाद आपको सो कॉल्ड ग्राफ बनाना पड़ेगा। कैसे ये काम होगा, लेट्स अंडरस्टैंड। कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, है बहुत आसान। तो सबसे पहले आपको क्या नजर आ रहा है बच्चों? Unitary elastic. Ready to understand? चलिए अपनी कॉपी में एक हेडिंग डालिए, Understanding bracket open with diagram. I repeat, understanding bracket open with diagram, bracket close, different degrees of price elasticity of demand. Different degrees of price elasticity of demand. Ready? Children ready? लिख दिया? Write the first one, unitary elastic demand. दो लाइन का टेक्स्ट आप लिखेंगे। इट इज, या स्टार्टिंग से लिखते हैं, unitary elastic demand is defined as the change in price being equal to the change in quantity demanded. समझ में आ गया? So degree of responsiveness of change in price is equal to the change in quantity demanded. Rare among the rarest conditions हैं, ऐसा रियलिटी में कभी हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल सी बात है ये। तो इकोनॉमिक्स की भाषा में हम इसे बकवास भी बोलते हैं मैनी टाइम्स। डन चलो, लिख दिया? चलिए, पूरा फॉर्मूला यूज करने की जरूरत नहीं है, अब आपको डेरिवेशन आ गया। Delta Q upon delta P into children what, P by Q. कितना क्वांटिटी में चेंज नजर आ रहा है बच्चों? क्वांटिटी में चेंज कितना है? 20, वेरी गुड। प्राइस में कितना चेंज है? 2। What is the original price? 10। And what is the original quantity children? 100। सुनाई पड़ गया? 0 0 बन गया हीरो, 0 0 बन गया hero. What is 2 upon 2 children? 1। E equals to 1। समझ में आ गई इतनी बात? मतलब जितना चेंज प्राइस में होगा उतना ही चेंज क्वांटिटी में होगा। प्राइस जाएगी ऊपर और क्वांटिटी जाएगी नीचे। अब इसका ग्राफ बनाना इकोनॉमिक्स में one of the toughest graphs माने जाते हैं। रीजन बीइंग कि आपके पास आइडियोलॉजी नहीं है कि कैसे आप सेम चेंज शो करेंगे। ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, बहुत भयंकर चीज आपको बताने जा रहा हूं। चिल्ड्रन, ओरिजिन से 4 सेंटीमीटर वाई एक्सिस, ओरिजिन से 4 सेंटीमीटर एक्स एक्सिस पे आप चलेंगे। 4 ले सकते हैं, 5 ले सकते हैं, ऐसा मेजरमेंट जो हमें फंसाए ना। और मार्क करेंगे इसे ओ पी और इसे मार्क करेंगे ओ क्यू।
और आपका कॉपी चेक करने वाला टीचर एक सेकंड में देख के पकड़ लेगा कि आपने सही मेजरमेंट लिया है कि नहीं। तो price was OP and quantity is OQ. Students can also write instead of P ten rupee and instead of Q hundred units. ये भी आप कर सकते हैं स्वाद अनुसार जो आपको अच्छा लगे। मैं लिख भी देता हूं टेन एंड हंड्रेड, दोनों मत लिख दीजिएगा, फिर ब्रैकेट में लिख दें टीचर के लिए tick the correct option. Next, अब आपकी प्राइस में कितना चेंज आया चिल्ड्रन? टेन से ट्वेल्व, बीस परसेंट बढ़ी है और क्वांटिटी हंड्रेड से एट्टी, बीस परसेंट गिरी है। सिमिलर चेंज और different change? Similar. Four centimetre मैंने इसीलिए कैलकुलेशन लिया था, ध्यान दीजिएगा। फोर सेंटीमीटर से आप वन सेंटी सॉरी फाइव सेंटीमीटर भी कर सकते हैं। फोर सेंटीमीटर से चिल्ड्रन फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर आप ऊपर जाएंगे। फोर पॉइंट एट, सर ये फोर पॉइंट एट का क्या कैलकुलेशन है भाई? चार सेंटीमीटर का बीस परसेंट पॉइंट एट सेंटीमीटर होगा, और अगर आपने पांच सेंटीमीटर ओपी लिया होता तो मैं बोलता एक सेंटीमीटर और बढ़ा दो, छह हो जाता, तो that would be twenty percent, that would be twenty. और उतना ही आप क्यू से पीछे की तरफ आएंगे, पॉइंट एट सेंटीमीटर, और इसको बोलेंगे पी वन और इसको बोलेंगे Q one. This would be twelve and this would be eighty. अब देखते हैं ये यूनिट क्या बोलती है। चलिए, this is point B. अब आप इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे बच्चों। अब आप बोलेंगे सर फर्क क्या पड़ेगा, ये तो हम फ्री हैंड बना लेते हैं। फर्क पड़ेगा चिल्ड्रन, टीचर यहां पे प्रोट्रैक्टर रखेगा और देखेगा ये तो सबका 90 डिग्री आएगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये 45 डिग्री और ये 45 डिग्री का एंगल होना चाहिए, आइसोसेलेस ट्रायंगल बनना चाहिए ये। और इसको जब आप ऐसे और सो कॉल्ड नीचे टच कराएंगे तो ये वाला एंगल और ये 45 डिग्री बनेगा एग्जैक्टली। तो टीचर ये मार्क कर लेगा प्रोट्रैक्टर से कि आपने सही बनाया कि नहीं। कुछ लोग ऐसे बक्सा खींच के लाइन ड्रॉ कर देते हैं, बाकी सब में चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको एग्जैक्ट चेंज दिखाना है कि change on Y axis in price and X axis in quantity is same. और जब वाई और एक्स एक्सेस का चेंज सेम होता है चिल्ड्रन, और आप जब स्लोप बनाते हैं वो स्लोप एक स्ट्रेट लाइन होता है। जिन्होंने गणित थोड़ी ज्यादा पढ़ी मेरी बातों को समझ पाएंगे। तो वो स्लोप होगा, कर्व नहीं होगा। और जब आप उसको ऊपर नीचे एक्सटेंड करके ज्वाइन कर देंगे एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट पे, ये 45 डिग्री का एंगल खोजेगा यहाँ पे। तो ये तो 90 कोई भी बना लेगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, सबका बनेगा वो तो। ऐसे बक्सा बना दी 90 तो बन ही जाएगा। बट ये 55 और 45 बनता है कभी कभी, या 25 और 35, 65 कुछ बन सकता है। तो ये होना चाहिए एग्जैक्ट 45। टीचर इसको नापेगा। कुछ जो थोड़े कम पढ़े लिखे होते हैं वो ये गैप और ये गैप नापेंगे, ये गैप और ये गैप नापेंगे। वो देखेंगे गैप 20-20% आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो मार्क्स मिलेगा, नहीं तो गोल गोल मार्क्स मिलेगा।
खोपड़े में बात गई। तो इसीलिए कहता हूँ यूनिटरी इलास्टिक का ग्राफ बनाना सबसे टेढ़ा काम है इकोनॉमिक्स में। दुनिया कोई ग्राफ इतना टेढ़ा नहीं जितना यूनिटरी इलास्टिक का है, क्योंकि आप बनाते फ्री हैंड है, बट वही रिश्ता आपको दिखाना पड़ता है। समझ में आया कि नहीं? पक्का? आप फोर सेंटीमीटर की कहानी समझ में आई? आप फोर की जगह ओपी को फाइव बनाना चाहते हो तो फाइव बना लीजिए, फिर पी और पी वन का गैप वन सेंटीमीटर होगा, क्योंकि पाँच सेंटीमीटर का बीस परसेंट कितना होता है? एक सेंटीमीटर। और फिर यहाँ पे भी पाँच बना लीजिए ओ क्यू और क्यू से क्यू वन, फिर पीछे एक सेंटीमीटर कर दीजिए। ओके, बाकी किसी में कैलकुलेशन मैच करेगा नहीं असल में, फाइव में मैच कर जाएगा, सिक्स में बड़ी प्रॉब्लम होगी ट्वेंटी सेंटीमीटर, फिर आप वन पॉइंट टू कैलकुलेट करें तो दैट्स अ प्रॉब्लमेटिक अफेयर। तो बेस्ट है ओपी को पाँच बना लीजिए और ओपी वन को छह, ओ क्यू को पाँच बना लीजिए, ओ क्यू वन को चार, तो बीस परसेंट का गैप आ जाएगा। समझ में आया? पक्का? चलिए be quick, be quick. Literals लिख लें लोग जरा, नहीं तो भूल जाएँगे। लिख लें इन सबको। EP equals to price elasticity of demand, delta Q equals to change in quantity, delta P equals to change in price, Q equals to original quantity and P equals to original price. अब कोई कंफ्यूजन तो नहीं होगा, समझ गए? तो अगर मैं यहाँ पे टेन को पी वन बोल दूँ तो यहाँ फॉर्मूले में पी वन लिख दूँगा, कुछ भी लिख सकते हैं आप, बट स्टैंडर्ड मानते हैं कि भाई प्राइस के लिए पी ही यूज करिए। Be quick. Let's proceed further to what is called as the next degree of elasticity. Schedule में थोड़ा सा चेंज करेंगे और सो कॉल्ड डेफिनेशन तो पूरी ही चेंज हो जाएगी। Formula would remain same. Price में कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, क्वांटिटी में चेंज करेंगे। चलिए, shall I proceed further? Elastic demand क्या होता है? Percentage change in quantity demanded, I repeat, percentage change in quantity demanded is more than percentage change in price. Percentage change in elasticity ये क्या होता है? Percentage change in quantity will be more. तो क्वांटिटी का चेंज ज्यादा होगा, प्राइस का चेंज कम होगा। आप क्यू मोर देन पी भी लिख सकते हैं अपनी अवेयरनेस के लिए। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। बीस परसेंट बिजनेसमैन ने प्राइस बढ़ा दिया अपने प्रोडक्ट का, कितने कस्टमर भाग गए? साठ कस्टमर भाग गए। Ready with the formula? Delta Q upon delta P into children P upon Q. कितना चेंज क्वांटिटी में है?
इतनी मैथ्स नहीं आती क्या लोगों को? माइनस नहीं आता क्या? बीटेक करिए, बीटेक। क्वांटिटी में कितना चेंज है? 60। कुछ बहरे अंधे लूले लंगड़े चुप बैठे हुए हैं। प्राइस में कितना चेंज है बच्चों? 2। What is the original price? 10। And what is the original quantity? 100। चलिए 0 0 बन गया हीरो, 0 0 बन गया हीरो। 6 अपॉन 2 आंसर क्या आएगा बच्चों? इट्स मोर देन 1 और लेस देन 1। रिलेटिवली इलास्टिक भी बोलते हैं इसको, मोर इलास्टिक भी बोलते हैं, सिंपली इलास्टिक भी बोलते हैं। इसके ग्राफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस जहाँ पे प्रॉब्लम थी वो मैंने आपको बता दिया। इसका ग्राफ बनाना बहुत आसान है, बहुत आसान, कोई भी बना सकता है। Price is OP, quantity is OQ. Well visible to all children, well visible to all. चलिए ध्यान से बताइएगा, दिमाग की बत्ती जला के, ज्यादा चेंज किसमें आया बच्चों? <coughs> क्वांटिटी। और कम चेंज किसमें है? ध्यान से सुनिएगा, P से P1 और Q से Q1। ये तो आप कैसे भी कर सकते हैं। आपको ज्यादा गैप दिखाना है क्वांटिटी में और कम गैप दिखाना है प्राइस में, तो इसमें स्केल की कोई खास जरूरत नहीं है। स्केल मतलब मेजरमेंट की। हाँ, लोग सोच रहे हैं स्केल की जो बेचा है स्केल जाके। स्केल मतलब मेजरमेंट की कोई खास जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, सो ये ग्राफ समझ में आ गया चिल्ड्रन? Children, this graph is well understood. चलिए, तो here we have point B. अब यहाँ पे जो आपका स्लोप बनेगा, डेफिनेटली स्लोप तो बनेगा, बट थोड़ा फ्लैटर बनेगा, लेटा हुआ बनेगा। यस और नो चिल्ड्रन? आपका 90 डिग्री का एंगल ये तो बनेगा ही बनेगा, बट ये कभी भी 245 नहीं बनेगा। सर हमको तो ये 30 लग रहा है, ये 60 लग रहा है, वो कुछ भी होगा 45 45 नहीं हो सकता, बाकी कुछ भी हो सकता है, ठीक। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, this can be drawn by anybody, ठीक। तो अगर एकदम आपका आइसोस्लीज बन रहा है तो यूनिटरी इलास्टिक, आइसोस्लीज बन रहा है तो यूनिटरी इलास्टिक। समझ में आ गया? इसीलिए बच्चे बोलते हैं फिजिक्स से सर एक टर्म उठाया गया है, सैटेलाइट किस पोजीशन पे रखी जाए कि वो अर्थ पे सिग्नल दे। पता लगा अर्थ यहाँ पे है, सैटेलाइट ऐसे और ऐसे सिग्नल दे रही है ऊपर। सर ऊपर घूम के तो आएगा ना सिग्नल वापस। अरे सिग्नल है, आदमी नहीं जो वापस आएगा। तो सैटेलाइट की पोजिशनिंग जो होनी चाहिए वो टुवर्ड्स अर्थ होनी चाहिए या ऑफवर्ड्स अर्थ होनी चाहिए? टुवर्ड्स। समझ में आई बात कि नहीं? चलिए समझ गए what is called as elastic children?
समझ गए? तो बस यूनिटरी में प्रॉब्लम है, बाकी तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ओपी का कुछ भी आप डिस्टेंस रख दीजिए, ओ क्यू कुछ भी रख दीजिए। अब यहाँ पे चेंज ज्यादा किसमें नजर आ रहा है, तो क्वांटिटी का गैप आपको ज्यादा रखना पड़ेगा और प्राइस का कम। मेरे रिलेशनशिप में मैंने प्राइस को बढ़ाया, क्वांटिटी घटाया, आप उल्टा भी कर सकते हैं, प्राइस को घटा के क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए, बट दोनों केस में क्वांटिटी का गैप आपको ज्यादा रखना पड़ेगा और प्राइस का गैप कम रखना पड़ेगा, तब जाके आपका ग्राफ इस शेप का बनेगा। क्योंकि थ्योरी में आपने यही बोला है यहाँ पे कि क्वांटिटी में चेंज ज्यादा है और प्राइस में कम है, तो आपको वही चीज शो भी करनी है, क्वांटिटी में चेंज ज्यादा और प्राइस में कम। कैसे साबित हो कि घर वाले रईस है, बच्चा गरीब है? पापा मर्सिडीज से ऑफिस जाते हैं और बच्चा साइकिल से नौकरी पे जा रहा है। कैसे साबित हो कि गरीब पिता की रईस संतान है? पिताजी मारुति ऑल्टो 800 पे ऑफिस जाते हैं, बेटा केटीएम ड्यूक बाइक से जाता है। अंडरस्टैंडिंग? तो वही चीज यहाँ पे दिखानी पड़ेगी, क्वांटिटी में चेंज ज्यादा और प्राइस में कम। Understood this? Any queries please ask. चलिए कर लिया, समझ गए? चलें आगे बच्चों, चलो इंशाल्लाह प्रोसीड फर्दर। चलिए लेट्स प्रोसीड फर्दर, चलो लेट्स प्रोसीड फर्दर। फॉर्मूला तो सेम रहेगा, सिर्फ आपके पैरामीटर्स फॉर कैलकुलेशन में क्या चेंज होगा, क्वांटिटी एंड चिल्ड्रन ग्राफ। तो बस पहले वाले ग्राफ में प्रॉब्लम थी, बाकी तो बहुत आसान है। चलो next children we have inelastic. Price में चेंज ज्यादा और क्वांटिटी में कम। अच्छा, ढीठ टाइप का कस्टमर है, सामान महँगा होता जा रहा है तब भी खरीद रहा है। सॉल्ट, शुगर, गॉट इट क्लियर? कितना भी प्राइस इनका बढ़े, क्वांटिटी में फर्क आएगा, बहुत ज्यादा नहीं आएगा। 20% प्राइस बढ़ गया और क्वांटिटी 100 से कितनी होगी बच्चों? 98। कितना चेंज आया? सिर्फ 2% का। तो ये ऐसी कमोडिटीज हैं जिनके सब्स्टिट्यूट्स नहीं है बाजार में। 20% महँगी भी हो गई, बेचारा कस्टमर मरता क्या ना करता, इसी से खरीदना है। खोपड़े में बात गई। एक्सक्लूसिव शोरूम है किसी प्रोडक्ट का मार्केट में, कितना भी प्राइस बढ़ा देंगे थोड़े बहुत भागेंगे, सारे के सारे कस्टमर नहीं भागेंगे। तो बताइए फिर से बच्चों, what is the change in quantity that you see? 2 units. Price में कितना चेंज है? 2। अरे सर बराबर हो गया, यूनिटरी इलास्टिक हो गया। अरे अभी कैलकुलेट करेंगे तो पता लगेगा। ओरिजिनल प्राइस क्या है? 10, क्वांटिटी 100, 0 0 बन गया हीरो। इट्स 2 अपॉन 20, 2 अपॉन 20, क्या आएगा आंसर?
ज़ीरो पॉइंट वन हे भगवान हे भगवान, सर, घोर पाप। बीस परसेंट दाम बढ़ा दिए चोर दुकानदारों ने। कस्टमर दो ही परसेंट भागे हैं। ज़्यादातर अभी भी खरीद रहे हैं। क्यों? क्योंकि इस प्रोडक्ट का सब्सटीट्यूट है ही नहीं। या कस्टमर एडिक्टेड है, टोबैको की बात कर लीजिए। जो लोग पान खाते हैं, जो लोग सिगरेट स्मोक करते हैं, अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, बढ़ाए जाओ पढ़ाई, बढ़ाए जाओ। सांप की तरह लहर लहर के चलेंगे सड़क पे, बट अल्कोहल कंज्यूम करना नहीं छोड़ा। आपको लगेगा सांप है, इच्छाधारी नाग है। इच्छाधारी नाग नहीं, अल्कोहल पिया हुआ है। ओके तो चलिए सर, इसका ग्राफ कैसे बनेगा? ज़्यादा चेंज किसमें है बच्चों? चिल्ड्रन, ज़्यादा चेंज किसमें है? प्राइस में। और कम चेंज किसमें है? चलिए, समझ में आई बात? चिल्ड्रन, बात समझ में आई? ओ पी से पी वन, बहुत भयंकर चेंज नज़र आ रहा है आपको? सर तो ऐसे लग रहा है वो जैसे बिजली खंबे सीढ़ी लगाते हैं वो लोग, बिजली विभाग वाले, वैसे ही लग रहा है। And this is point A ready चलिए, ये अमिताभ बच्चन है, खड़क सिंह एकदम एकदम स्टीप है चिल्ड्रन। तो पिछले वाले स्लोप से अगर आप झूला झूलते हुए नीचे बुलट्टी मार के गिरे तो कम गिरेंगे, इससे स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इनर्शिया ज़्यादा है उसमें और उसमें इनर्शिया कम था। क्या इसमें? हाँ इसमें ग्रेविटी ज़्यादा है, बहुत तेज कूदेंगे नीचे। तो कभी आपने अगर किसी पहाड़ वहाड़ पे चढ़े हो, पहाड़ में बड़ा स्टीप पहाड़ है तो बोलेंगे इनइलास्टिक पहाड़ है, और बड़ा फ्लैटर पहाड़ है, प्लेटू टाइप है, थोड़ा सा आराम चढ़े तो इलास्टिक पहाड़ है। ज्योग्राफी में इकोनॉमिक्स चली आई। डन चिल्ड्रन? तो सर ये तो नकल मारने का तरीका भी हो सकता है। स्टीप पहाड़ मतलब इन इलास्टिक। तो ये गैप समझ में आ गया? पी से पी वन का गैप ज़्यादा है क्योंकि प्राइस का चेंज बीस परसेंट था। क्यू से क्यू वन का गैप कम है क्योंकि क्वांटिटी का चेंज सिर्फ़ पॉइंट वन, that is दो प्रतिशत था हमारे एग्ज़ाम्पल में। ओके, समझ में आ गया ग्राफ कैसे बनेंगे? तो बराबर दोनों में पी और P one, Q Q one का गैप तो यूनिटरी इलास्टिक, प्राइस का गैप कम, क्वांटिटी का ज़्यादा इलास्टिक, प्राइस का गैप ज़्यादा, क्वांटिटी का कम तो इनइलास्टिक। अब अगले में क्या होगा? अगले में तो हम एकदम ठाकुर बनेंगे। कैसे बनेंगे ये अगली कक्षा में बताया जाएगा। आज की सेवाएँ यहीं समाप्त होती है।